Good morning dear students, how are you? I hope all of you fine and safe at your home. Today is your maths class and we are doing eighth chapter of maths. क्या है आपका एट चैप्टर? डिवीज़न। ओके, हम डिवीज़न करना सीख रहे हैं, भाग करना सीख रहे हैं, शेयरिंग करना सीख रहे हैं। ओके, शेयरिंग के लेसन में आप, मैंने आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन दे दिया था, है ना। और इस इंट्रोडक्शन के साथ ही एक और चीज़ ये है कि इक्वल ग्रुपिंग, इक्वल ग्रुपिंग में देखिए दिखाया गया है और नीचे कुछ ऊपर कुछ हेडिंग लिखी हुई है 116 पेज पर कि in this way Megha has shared her cupcakes equally with her friends. So if we divided, uh, 6 cupcake among 3, we get 2. We can, uh, write this as a division fact. So 6 divided by 3 equal 2. We read it as 6 divided by 3 equals 2 is the sign of division. Sign क्या है डिवीजन का? साइन ये है, ओके, ये साइन है डिवीजन का। Then the result of division is known as quotient. जो रिजल्ट आता है उसे हम कहते हैं quotient. Here the quotient is 2 और हमारा आंसर इसमें आ रहा है 2, because क्योंकि, अ, हमने क्या किया है कि 6 डिवाइडेड बाय 3। अब हम इसे डिवाइडेड को करते कैसे हैं, ये इसको करने का तरीका है कि हमने रख दिया 6 को यहाँ, 3 को हमने रख दिया यहाँ, और 3 की टेबल हमने तब तक बोली जब तक कि हमारे उस टेबल में 6 नहीं आ गया। तो 3 की टेबल जब हमने बोली तो 3 वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, मतलब, अ, सेकेंड टाइम में ही कितना आ गया, 6 आ गया। तो हम 2 को क्या लिखेंगे यहाँ और 6 को लिखेंगे यहाँ, माइनस कर देंगे दोनों का तो क्या आ जाएगा 0, और हमारा क्यूटेंट क्या आ गया 2। It means हमारा आंसर क्या आया 2। ओके, इसी तरह से इक्वल ग्रुपिंग में आसिफ हैज 12 फ्लावर्स। अब यहाँ पर जो है 12 फ्लावर्स दिए हैं, 12 वास दिए हैं, 4 वास दिए हैं। अब इसमें आप कैसे करेंगे, कैसे करना है हमें, 12 तो हमारे पास में फ्लावर है, ठीक है, ये 12 फ्लावर हो गए, डिवाइडेड बाय 4 वास हो गए, ओके, 4 वासेस हो गए ये वाले जो फ्लावर पॉट हैं वो। ओके, करना क्या है, अब हमें वही मेथड करना है ये तरह की। 12 यहाँ लिखा, 4 यहाँ लिखा, 4 की टेबल इतने टाइम बोलो कि 12 आ जाए, है ना। कैसे आएगा वो देखो, 4 वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, मतलब कितनी बार आ गया, 4 आ गया, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, मतलब तीसरे समय में ही आ गया, है ना। ठीक है, तो क्या करेंगे हम, थ्री टाइम लिख दिया या ट्वेल्व लिख दिया, ज़ीरो ज़ीरो माइनस कर दिया। अब अगर हमें ऐसे करना है तो कि इसी सवाल को यहाँ इस तरह से दिया है कि he puts three flowers in each vase. अब उसने क्या किया है, तीन तीन फ्लावर सब में रख दिए हैं, है ना। तो हम इस सवाल को कैसे करेंगे, इस सवाल को हम ऐसे करेंगे कि उसने क्या किया है कि तीन के ग्रुप बना लिए हैं, ये तीन तीन के उसने ग्रुप बना लिए। तो हम क्या करेंगे, twelve divided by three, three की टेबल में कितने टाइम आएगा ट्वेल्व, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। मतलब आपके चारों वास में अगर तीन तीन का फ्लावर रखा गया तो क्या होगा, आपका क्यूटेंट क्या आ रहा है, it means answer क्या आ रहा है, फोर, है ना। आपको दिए हैं फोर वास और फोर वास में आपने तीन तीन के ग्रुप बना लिए और ट्वेल्व फ्लावर को उसमें डिवाइडेड कर लिया इक्वली। ओके, तो यहाँ अपना आंसर आ भी रहा है, क्यूटेंट जो है वो हमारा फोर बच रहा है। इसी तरह से हम exercise करेंगे। exercise करने में हम क्या करेंगे कि ये देखिए, twenty balloons are to be shared with five children. बीस बैलून है, पांच बच्चों में इक्वली बांटना है। How many balloon will each child get, कितने बैलून एक बच्चे को मिलेंगे। अब कितने हैं हमारे पास में बैलून, बीस है, फाइव से डिवाइड करना है क्योंकि पांच ही बच्चे हैं। ओके, तो हम क्या करेंगे, twenty divided by five, five की टेबल इतनी बार बोलो कि ट्वेंटी आ जाए, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी। कितने टाइम में आ रहा है, फोर टाइम में। हमने यहाँ लिख दिया फोर, यहाँ लिख दिया ट्वेंटी और माइनस कर दिया ज़ीरो ज़ीरो। हमारा क्यूटेंट जो है आंसर हमारा हो रहा है फोर। ठीक है, then next, next है sixteen ice cream are divided among children. ठीक है, सिक्सटीन आइसक्रीम बच्चों में डिवाइड करना है। If each child is given two ice cream, अगर एक बच्चे को दो चा-, दो आइसक्रीम दी गई तो how many children will get the ice cream, तो कितने बच्चों को आइसक्रीम मिल पाएगी। अब हमें बच्चे निकालना है क्योंकि आइसक्रीम सोलह है, दो दो बांटनी है। ठीक है, तो वो बच्चे निकालना है, कैसे निकालेंगे, वही प्रोसेस, सिक्सटीन को कर दीजिए यहाँ, टू लिख दीजिए यहाँ, टू की टेबल बोलिए, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू सेवन ज़ा कितना हो गया सिक्सटीन, फोर्टीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। तो टू वन ज़ा two, A one two three four five six seven eight time आया है ना सिक्सटीन। तो हमने एट को यहाँ लिख दिया, फिर हमने सिक्सटीन लिख लिया, माइनस किया ज़ीरो ज़ीरो। अब हमारा आंसर कितना आ रहा है, ये एट, हमारा आंसर आ रहा है एट, है ना, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो दिया है, draw eight balls and divided them into four groups, how many balls are there in each group. क्या करना है हमको, पहले तो हम लिखेंगे एट डिवाइडेड बाय फोर, है ना। फिर क्या करेंगे, एट यहाँ लिखा, फोर यहाँ लिखा, eight two four, four two ज़ा एट, है ना। तो हमारा आंसर कितना आया, टू, ठीक है। तो ये कॉपी में कर लेंगे, है ना। आ गया समझ में पूरी exercise, और exercise भी आपकी फिनिश हो चुकी है। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, have a nice day.